ये सब्जी अगर आपने बना के खा ली ना तो हार्ट अटैक के चांस आपके ना के बराबर हो जाएंगे। सर्दियों में क्या होता है कि खून बिल्कुल गाढ़ा हो जाता है, वो पतला नहीं होता, तभी हमें साइलेंट अटैक आते हैं। और इस तरह की सब्जी को हम बिल्कुल भी इग्नोर कर देते हैं, सर्दियों में खाते नहीं हैं। दो से तीन बार भी आपने खा ली ना तो आपको हार्ट अटैक के चांस, जो साइलेंट अटैक आते हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। बनानी कैसे और ये क्या चीज़ है वो बताता हूँ आपको। तो ये है कच्ची हल्दी। जी हाँ, कच्ची हल्दी है, वो मैंने ली है ढाई सौ ग्राम कच्ची haldi ki sabji. अगर आपने बना के खा ली ना तो बस ये समझ लो कि आपके हार्ट अटैक के चांस बिल्कुल ख़त्म, साइलेंट अटैक आने का बिल्कुल चांस खत्म हो जाएगा। कच्ची हल्दी लेनी है, स्किन बस चेक करनी है कि ऊपर से इस तरह से उतर जाए, ये करनी है। इसके बाद क्या करेंगे, इस कच्ची हल्दी के ऊपर की स्किन हम चक्कू से उतारेंगे, इस तरह से चक्कू से उतारेंगे। आपको मालूम है इसके फ़ायदे। कच्ची हल्दी में खून को पतला करती है, जो कि हार्ट अटैक के चांस को सबसे ज़्यादा कम कर देती है। अंदरूनी चोट हो, सूजन हो, इन्फेक्शन हो, सर्दी जुकाम हो आदि सारी समस्याओं को ये दूर कर देती है। इसमें vitamin C, potassium, protein, fibre, calcium, iron, magnesium, copper, zinc आदि काफ़ी मात्रा में होता है। ये हार्ट अटैक के साथ साथ कैंसर की कोशिकाओं को शरीर से बढ़ने में रोकती है, कैंसर तक को ही ख़त्म करती है। ऊपर की स्किन हमने हटा ली है और भैया हाथ पीले नहीं हो haldi ki sabji बनाते हुए तो फिर वो हल्दी असली है ही नहीं। तो बस अब क्या करेंगे, कुछ लोग क्या करते हैं इसे कद्दूकस करते हैं, लेकिन हम कद्दूकस नहीं कर रहे, इसे हम बारीक काट रहे हैं। जी हाँ, उसका रीज़न बताऊंगा आगे कि हमने कद्दूकस क्यों नहीं किया, बारीक हम क्यों काट रहे हैं। तो ये कद्दूकस करेंगे ना तो वो भी बताऊंगा कि क्यों नहीं कद्दूकस कर रहे। लोग ज़्यादातर कद्दूकस करते हैं फटाफट से कि भैया कर दें कि कद्दूकस कर लेते हैं, लेकिन मैं बारीक काट रहा हूँ इसको, जितनी बारीक हो सके ना उतनी बारीक इसको काट लीजिए। तो ये मैंने हल्दी बिल्कुल बारीक बारीक काट ली है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, वो प्रोसेस भी बताऊंगा आपको। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एक कढ़ाई ले रहे हैं और कढ़ाई में हम ले रहे हैं देसी घी। देसी घी ले रहे हैं तीन चम्मच, जी हाँ, तीन टेबल स्पून देसी घी ले रहे हैं। इसमें घी थोड़ा थोड़ा ज़्यादा ही लगता है, तो बस घी थोड़ा सा हमारा गर्म हो जाए। और दोस्तों ये रेसिपी है ना, अगर आपने सर्दी में यूज़ करी ना तो हार्ट अटैक आने का चांस बिल्कुल ख़त्म आपका, और कई बीमारियों से निजात दिला देगी। यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ तेज़ पत्ता एक, और यहाँ पर तीन से चार काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का, बस ये। और इसे हमें तीस से चालीस सेकंड सौते करना है। जी हाँ, तीस से चालीस सेकंड सौते करना है कि जो खड़े मसाले का अरोमा है ना वो इसके अंदर आराम से हमारे घी के अंदर आ जाए। तो ये अरोमा इसका घी के अंदर आ चुका है। तीस से चालीस सेकंड मैंने इसे पकाया। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ छः से सात कलियाँ मैंने लहसुन की ली थी बारीक काट के, वो इसके अंदर डाल रहा हूँ। और यहाँ पर डाल रहा हूँ एक हरी मिर्ची, वो भी बारीक काट के। और इससे हमें भूनना है, लेकिन भूनना कितना है, इतना ही भूनना है कि लहसुन का कच्चापन है ना वो चले जाए। ज़्यादा हमें डार्क ब्राउन या बहुत ज़्यादा ब्राउन लहसुन को नहीं करना, वरना सब्जी का फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। लाइट गोल्डन ब्राउन तक लहसुन को पकाना है, कच्चापन चले जाए। तो लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने इसको पकाया, लहसुन का कच्चापन इसके अंदर चले गया।
अब यहाँ पर डाल देंगे हमारी हल्दी जो हमने बारीक काट के डाली थी। जी हाँ, ध्यान रखिएगा, मैंने आपको क्या बोला था कि हमें कद्दूकस नहीं करना, क्योंकि जब haldi ki sabji को हम पकाते हैं ना, अगर कद्दूकस करते हैं ना तो वो नीचे चिपकना शुरू हो जाती है। क्योंकि अब भी आप बारीक काट के जब इसमें डालेंगे ना तो हल्का हल्का ये नीचे चिपकेगी, तो कद्दूकस करते हैं ना तो और ज़्यादा चिपक जाती। दो मिनट तक इसे हमें पकाना था, जो मैंने दो मिनट तक इसे पका लिया, लेकिन अभी और पकेगी, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून या एक इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको मैंने बारीक काट लिया है, वो इसके अंदर डालना था कि इसका कच्चापन कम हो जाए और बिल्कुल ख़त्म हो जाए। यहाँ पर हम पकाएंगे इस हल्दी को करीबन मीडियम फ्लेम के ऊपर सात से आठ मिनट। जी हाँ, कच्ची रह जाएगी हल्दी तो वो कड़वापन देगी, ये ध्यान रखिएगा। तो हल्दी को अच्छी तरह से भूनना है, जी हाँ, जब तक इसके अंदर झाग निकल के और घी बिल्कुल सेपरेट नहीं हो जाए। तो देखिए झाग निकल के घी बिल्कुल सेपरेट हो चुका है ना, और हल्दी का टेक्सचर देख लीजिए इस तरह से होनी चाहिए। जब लहसुन को हम भूनते हैं ना डार्क ब्राउन होने तक, इस तरह से हमें हल्दी को भूनना है डार्क ब्राउन होने तक, ये ध्यान रखिएगा, वरना वो कच्चापन दे देगी। यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर लिया है, वो इसके अंदर डाल रहा हूँ, और मैंने हाफ कप इसके अंदर लिया मटर। जी हाँ, मटर आप कोई सा भी ले सकते हैं, फ्रेश मटर मिल जाए तो फ्रेश ले लीजिए, फ्रोज़न मिले तो फ्रोज़न ले लीजिए। और बस इसे हमें पकाना है दो से तीन मिनट। जी हाँ, मीडियम फ्लेम पे पकाना है, टमाटर सॉफ्ट हो जाए और मटर हमारा सॉफ्ट हो जाए। तो दो से तीन मिनट मैंने इसे पकाया, मटर और टमाटर हमारा सॉफ्ट हो चुका है। और इसके मैं फ़ायदे आपको बता ही चुका हूँ कि ये भैया इतने फ़ायदेमंद है, इसकी हद नहीं है। यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक कटोरी दही। जी हाँ, दही आप कोई सा भी ले सकते हैं, मतलब आपको मीठा चाहिए खट्टा चाहिए, जो घर में अवेलेबल हो। एक टीस्पून डाल रहा हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, इसके अंदर मसाले ज़्यादा डलेंगे नहीं। एक टीस्पून डाल रहा हूँ नमक, बाकी स्वाद के अनुसार आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। और एक टीस्पून डाल रहा हूँ इसके अंदर धनिया पाउडर। बस इतने ही मसाले इसके अंदर डलेंगे और कुछ नहीं डलेगा। और इसे हमें बिल्कुल फेंट, बिल्कुल हाँ, फेंटना मतलब क्या है कि बिल्कुल पकाना है हिलाते हुए। अगर हमने इसको हिलाना छोड़ दिया ना तो दही हमारा फट जाएगा और खट्टापन दे देगा। तो रेगुलर इसे बिल्कुल हिलाते रहिएगा और इसे पकाना है जब तक कि हमारा घी सेपरेट नहीं हो जाए, दही हमारा पूरा अच्छी तरह से पक नहीं जाए। और ये देखिए दही भी पक चुका और ये हमारे मटर वटर सब सॉफ्ट हो चुके हैं, घी सेपरेट कर चुका है, ये मसाला बिल्कुल हमारा हो चुका है तैयार। और हल्दी इसके साथ साथ बहुत अच्छी पक चुकी है। ये सब्जी आप स्टोर करके सात से आठ दिन रख भी सकते हैं। अब यहाँ पर क्या करेंगे, एक मैंने लिया है हरा प्याज। जी हाँ, हरा प्याज इसके अंदर डाल रहा हूँ, काट के इसको रफली चॉप करके आप इसके अंदर डाल सकते हैं, एक हरा प्याज। और इसके साथ डाल रहा हूँ धनिया। जी हाँ, धनिया डाल रहा हूँ, जो श्रद्धा के अनुसार अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और इसे भी दो मिनट पकाना है। प्याज हम पहले नहीं डाल रहे, अगर प्याज ज़्यादा डाल देंगे पहले तो फिर वो गल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, उसका फ्लेवर नहीं आएगा। तो बस दो मिनट ही पकाना है धनिया और प्याज को। तो दो मिनट मैंने इसे पकाया और ये देखिए दो मिनट पकाने के बाद हमारी सब्जी बिल्कुल हो चुकी है तैयार, देसी घी में बनी है। और ये हार्ट के लिए इतनी फ़ायदेमंद है दोस्तों, जब हार्ट की प्रॉब्लम होती है डॉक्टर बोलता है कि हल्दी घोल के पानी के अंदर पियो। तो बस ये हमारी सब्जी हो चुकी तैयार। और ये कैंसर तक से लड़ने की इतनी क्षमता रखती है कि ये कैंसर तक को ख़त्म कर सकती है। तो ये सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार। सर्दियों में अगर आपने दो तीन बार इसे खा ली ना तो आपकी कई समस्याएं दूर हो जाएगी जो मैंने आपको बताई है। तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो? अच्छा लगा मेरा वीडियो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करिएगा। नई रेसिपी और नए वीडियो के साथ वापस हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।